lotus ayurveda india में आपका फिर से स्वागत है। मैं हूं utpal chaudhary। आज हम मैं बात करूंगा सर्दियों में ताकत के लिए आपको क्या करना चाहिए। एक नया उपाय मैं आपको बता रहा हूं, खजूर और अदरक का सूप। इसकी रेसिपी बता रहा हूं और इसके फायदे भी बता रहा हूं। तो आइए शुरू करते हैं। खजूर अदरक का सूप। सर्दियों के मौसम सर्दियों के मौसम में गरम-गरम सूप का सेवन करना सभी को पसंद होता है। इस मौसम में कुछ हेल्दी विकल्प ढूंढ रहे हैं तो खजूर अदरक के सूप का सेवन करें। ये पीने से जितना स्वादिष्ट है उतना ही पोषक तत्वों से भरपूर है। खजूर में एंटीऑक्सीडेंट गुण मौजूद होते हैं, जिससे सर्दियों में होने वाले संक्रमण और बीमारियों से बचाव होता है। खजूर में vitamin C, vitamin D, iron, folate, fibre, calcium, magnesium आदि पोषक तत्व भी मौजूद होते हैं। खजूर अदरक के सूप का सेवन करेंगे तो शरीर में गर्माहट रहेगी और शरीर को ऊर्जा भी मिलेगी। जिन लोगों को सर्दियों में आलस ज़्यादा आता है उनके लिए हेल्दी खजूर अदरक सूप का सेवन फायदेमंद होगा। जनरली सर्दियों के मौसम में कोई भी रजाई से बाहर नहीं निकलना चाहता है, लेकिन निकलना तो पड़ता है, काम तो करना पड़ेगा और काम करना है तो आपको एनर्जी भी चाहिए रहेगी। तो इसी यही सोच के मैंने ये सूप का वीडियो आप, आपके लिए बना रहा हूँ। गर्भवती महिलाएं भी शरीर की कमजोरी दूर करने के लिए खजूर सूप का सेवन कर सकते हैं। इसका सेवन करने से एनीमिया की समस्या भी दूर होगी। अभी खजूर अदरक का सूप की रेसिपी क्या है वो मैं आपको बता रहा हूं। खजूर को उबाल कर पीस लें, उसमें अदरक का पाउडर मिला लें, मिश्रण को पैन में डालें और मिर्च, नमक, काली मिर्च डालकर पकाएं। थोड़ा सा पानी डालें और टमाटर की प्यूरी शामिल करें। सूप में अपनी पसंद की सब्जियों को काट के डाल सकते हैं, जो सब्जियां आपको पसंद है। सूप पकने पर बाउल में निकालकर उसको आप पिएं, आपको अच्छा टेस्ट भी लगेगा, आपके लिए ये अच्छा भी है। नमक आपको अपने टेस्ट के हिसाब से डालना है और मेरे हिसाब से आपको ये फर्स्ट क्लास है सर्दियों के मौसम में, शरीर को गर्माहट भी देगा और आपकी जो एनर्जी है वो उसको भी बूस्ट कर बूस्ट करेगा और आपको इससे फ़ायदा होगा।
सर्दियों में हम ऐसा आहार का सेवन करते हैं जिनकी तासीर गर्म हो। ऐसे आहार का सेवन करने से शरीर को गर्माहट मिलती है। सर्दियों में खजूर अदरक के सूप का सेवन करने से शरीर सर्दी जुकाम जैसी समस्याओं से बच सकता है। खजूर के सूप का सेवन करने से खून भी बढ़ता है और मौसमी बीमारियों से बचाव भी होता है। ठंड के दिनों में अर्थराइटिस का दर्द होता है, यानी जिसको हम लोग जॉइंट्स पेन, अर्थराइटिस या कुछ उसको हिंदी में कुछ और भी बोलते हैं, उसका दर्द होता है। जिन लोगों की हड्डियां कमज़ोर होती हैं उन्हें जोड़ों का दर्द सताता है। जोड़ों के दर्द का इलाज जॉइंट्स पेन ट्रीटमेंट करने के लिए भी डाइट में खजूर सूप शामिल करें। खजूर और अदरक दोनों में ही एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण होते हैं। इसमें कैल्शियम भी मौजूद होता है। जिन सामग्रियों के सेवन से जोड़ों में सूजन और दर्द की समस्या दूर हो जाती है। सर्दियों में खजूर अदरक के सूप का सेवन करने से इम्यूनिटी बढ़ती है और कम बीमार पड़ते हैं। खांसी, कोल्ड, संक्रमण, वायरल इन्फेक्शन, फ्लू, गले में संक्रमण आदि समस्याओं को दूर करने के लिए हफ्ते में तीन से चार बार खजूर के सूप का सेवन कर सकते हैं। खजूर के सूप को पौष्टिक बनाने के लिए उसमें ज़्यादा से ज़्यादा हरी सब्जियां को शामिल करें, जैसे पालक, ब्रोकली, हरा प्याज आदि। खजूर अदरक का सूप पीने से कब्ज की समस्या भी दूर होती है। सर्दियों में ज़्यादा तला हुआ खा लेने के बाद शरीर में कब्ज, जलन जैसी गैस आदि समस्याएं होने लगती हैं। उनसे छुटकारा पाने के लिए अपनी डाइट में खजूर के सूप को शामिल करें। इसमें प्रोटीन और फाइबर की भरपूर मात्रा होती है। शाम के नाश्ते में भी या रात के डिनर में भी खजूर का सूप पी सकते हैं। सर्दियों में बीपी की समस्या बढ़ जाती है। बीपी का स्तर ऊपर नीचे रहने के कारण हार्ट पर ज़्यादा दबाव पड़ता है। हार्ट पर दबाव के कारण मरीज को घबराहट महसूस हो सकती है। इस समस्या से निजात पाने के लिए खजूर का सेवन कर सकते हैं। बीपी कंट्रोल करने के लिए खजूर का सेवन सूप के फॉर्म में करना अच्छा आपके लिए विकल्प है। खजूर अदरक सूप का सेवन करने से इम्यूनिटी बढ़ती है, शरीर को गर्माहट मिलती है, कब्ज की समस्या दूर होती है, बीपी कंट्रोल होता है और जोड़ों के दर्द से छुटकारा मिलता है। तो ये था हमारा आज का वीडियो। आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएं।
और आपने अभी तक हमारा चैनल अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो मैं बोलना चाहूँगा हमारा चैनल आप सब्सक्राइब करें, जिससे लेटेस्ट सारे हमारे वीडियो आप तक पहुँच सकें। धन्यवाद।